नमस्कार दोस्तों, आज हम देखेंगे कि Concurrency एंड Channels क्या होते हैं। ठीक है, सबसे पहले हम देखते हैं कि फंक्शंस कैसे काम करते हैं। ठीक है ना, तो उसके लिए मैं यहाँ पे लेता हूँ दो चीज़ें, एक तो एफएमटी है ऑलरेडी और यहाँ पे और एक चीज़ लेते हैं हम जैसे कि sync। ठीक है, तो sync ले लिया हमने। ठीक है, तो इस चीज़ के बाद यहाँ पे Main Function में हम लिखना चालू करते हैं, जैसे कि कॉन्स्ट में मैं लिखता हूँ num job 5, एक एग्जांपल के लिए मैं ले रहा हूँ, इसके लिए num job 5 ले रहा हूँ। कॉन्स्ट कॉन्स्ट ले रहे हैं क्योंकि ये कांस्टेंट चाहिए हमें इसके लिए, तो यहाँ पे लेता हूँ num jobs 5। ठीक है, ओके, सो वेर में लेते हैं हम wg क्योंकि हमें चाहिए वेट ग्रुप्स sync के लिए WaitGroup सिंपल। एंड, uh, यहाँ पे हम लेते हैं एक फॉर लूप, फॉर, ठीक है, I is equals to 0 1 ले लेता हूँ मैं, और I greater than is equal to like num is equals to like num jobs, and यहाँ पे लेते हैं I plus plus simple. ठीक है, इसके अंदर एक Function क्रिएट करता है। सबसे पहले तो यहाँ पे मैं भेजूंगा wg.Add, ये तो आपको पता ही है कि हम 1 लिखेंगे क्योंकि एक ही बार तो रन करते हैं इसके लिए, हालांकि लूप बार बार घूमेगा तो वो वन वन टाइम ही जाएगा इसके लिए। ठीक है, और यहाँ पे लेता हूँ मैं work कर, worker, सिंपल worker करके एक एग्जांपल लेते हैं Function का, जो नेक्स्ट इसके लिए आसान होगा समझाने के लिए। तो यहाँ पे मैं भेज रहा हूँ आई और कॉमा देके wg, हालांकि एड्रेस के साथ भेज रहे हैं हम लोग wg, आपको तो पता ही है एड्रेस क्यों भेज रहे हैं हम। ठीक है, तो एड्रेस के साथ भेज दिया मैंने, और यहाँ पे लेता हूँ wg, सॉरी अगर आपको एड्रेस नहीं पता है तो पॉइंटर्स का वीडियो प्लीज़ देख लीजिए। ठीक है, डॉट वेट, सिंपल, ये हो गया हमारा एक काम। अब देखते हैं कि यहाँ पे मैं लिखता हूँ फंक, हमें चाहिए worker function, और इस Function के अंदर हम क्या-क्या लेने वाले हैं, जैसे कि हमने भेजा है आई, आई ले भेजा है तो यहाँ पे लिखता हूँ num int को, और सिंपली यहाँ पे हम लेते हैं एक वेरिएबल के साथ जैसे कि wg और पॉइंटर, क्यों? क्योंकि हमने एड्रेस भेजा है यहाँ पे, तो इसके लिए हम यहाँ पे पॉइंटर्स के साथ उसको कलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे लिखते हैं हम sync dot WaitGroup, simple, बस इतना ही। तो ये हो गया काम। अब यहाँ पे लेते हैं डिफर। डिफर आपको पता है डिफर क्या है, अगर नहीं पता तो चेक कर लीजिए डिफर क्या है। डब्ल्यू जी डॉट यहाँ पे लेता हूँ मैं डन, कि ये हमें मैसेज भेजेगा कि हाँ ये फंक्शन का काम हो चुका है इसके लिए। और यहाँ पे लिखते हैं हम simply F M T dot print L N को, ठीक है ना। तो प्रिंट एल एन लिखने के बाद यहाँ पे लिखता हूँ नंबर और सिंपली देते हैं हम यहाँ पे नम, दैट्स ऑल। देखिए हमने क्या करा है यहाँ पे, सिंपल एक फॉर लूप क्रिएट किया है जो वन से स्टार्ट होगा फाइव तक, ठीक है। और ये यहाँ पे one two three four five भेजेगा, तो यहाँ पे सिंपली वही प्रिंट होने वाला है। तो एक बार चेक करके देखते हैं कि सही में वही प्रिंट हो रहा है या कुछ और। तो यहाँ पे आता हूँ go run main dot go और इंटर। तो यहाँ पे देखिए one two three four five serial wise print हो चुका है, है ना। तो अब आते हैं हम नेक्स्ट, अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। यहाँ पे अगर मैं गो लिखता हूँ तो ये इसका मतलब क्या होता है आपको पता है, Goroutine. तो ये हो गया हमारा Goroutine. अब हालांकि यहाँ पे one two three four five लिखा है, आ रहा है प्रिंट होके। अब यहाँ पे क्या प्रिंट होके आता है देखते हैं। Go run main dot go और इंटर। देखिए यहाँ पे five one four two three, ये सीक्वेंस वाइज नहीं आया है क्योंकि ये Goroutine वर्क करा, ये इसने रैंडमली जनरेट या फिर फेच करके हमें दे दिया रिजल्ट। ऐसा नहीं है कि इसने जैसे नॉर्मल फंक्शन जो काम करता है सीक्वेंसली वन टू थ्री फोर five, उस तरीके से इसने काम नहीं करा। इसने हमें हालांकि किसी भी टाइप में दे सकता है। अभी फाइव ऊपर था तो वन ऊपर आ गया, मतलब ये कुछ भी दे सकता है हमें रिजल्ट में, ठीक है। ये मैं आप, आपको समझा रहा हूँ सिर्फ, क्योंकि आने वाला जो नेक्स्ट है तो उसके लिए हमें ये जानना ज़रूरी है। तो देखिए अब हम क्या करेंगे, इसमें Channels और Channels के साथ Goroutines को समझेंगे विथ एग्जाम्पल। तो सबसे पहले मैं लेता हूँ और एक चीज़ यहाँ पे, ये तो हालांकि ऐसे रखते हैं, और यहाँ पे लेता हूँ मैं टाइम, क्योंकि टाइम का चाहिए हमें, अ, पैकेज इसके लिए। और यहाँ पे देखिए हम सिंपल एक स्ट्रक्ट भी बना लेते हैं, जैसे कि मुझे चाहिए स्ट्रक्ट एक एम्प्लॉय का, हम, अ, उसने काम कब करा स्टार्ट, कितना करा, आउटपुट कितना आया और कब फिनिश हुआ, कितने फिनिश हुआ। ये इसके लिए हम एक एग्जांपल देख रहे हैं, लाइव एग्जांपल। तो यहाँ पे लेता हूँ मैं टाइप और उसका नाम देता हूँ जॉब रिजल्ट, सॉरी रिजल्ट सिंपल, ठीक है। और इंटर मार के उसके अंदर लिखते हैं नाम, नेम, स्ट्रिंग, अगेन यहाँ पे आते हैं लिखते हैं JobID, JobID को हम देते हैं इंट, सेकंड लिखते हैं रिजल्ट, सॉरी यहाँ पे नहीं, इंटर करके रिजल्ट सिंपली, और इसको भी देते हैं इंट। देखिए यहाँ पे जे कैपिटल क्यू है और नेम का एन कैपिटल क्यू है, जे का जे आर। ये आपको पता ही होना चाहिए ये क्यों है, क्योंकि हम ये चीज़ किसी और फंक्शन में भी यूज़ कर सके इसके लिए है, ठीक है, या फिर किसी और पेज में भी यूज़ कर सके इसके लिए। अगर ये स्मॉल भी दे सकते हैं, हालांकि स्मॉल देंगे तो ये सेम फंक्शन में ही यूज़ होगा। ओके, अब आते हैं Main Function में। Main Function में हम लिखेंगे जैसे कि एज इट इज़ ये सारा चीज़ें हैं, WaitGroup भी है, सब कुछ है। तो यहाँ पे आके मैं सिंपली लिखता हूँ, नीचे इसको इंटर करके दो चीज़ें मुझे चाहिए, एक चाहिए jobs, jobs, ठीक है, jobs का हम एक ये बना लेते हैं, क्या बोलते हैं उसे, चैनल। तो मैं लिखता हूँ मेक चैन, और jobs के चैनल में हम लेते हैं इंट और, और एक पैरामीटर पास करते हैं जैसे कि count, num jobs, num jobs, simple, बस इतना ही। नेक्स्ट लेता हूं मैं रिजल्ट, रिजल्ट, और इस रिजल्ट के अंदर भी एक बना लेते हैं चैनल और उसके अंदर भी सेम काम करते हैं हम, जैसे कि चैन, और इसमें भेजेंगे हम हालांकि jobs result, ठीक है, क्योंकि ये हमें सारी चीज़ें चाहिए, name, job ID and result इसके लिए। तो ऐसे भी कर सकते हैं हम। और यहाँ पे सिंपली अगेन लिखते हैं numJobs, मतलब उसको पा-, पांच बार चाहिए, पांच काउंट दे दिया इसके लिए। ओके, ये सारा चीज़ लिखने के बाद हम नेक्स्ट जाते हैं और कुछ एम्प्लॉयज़ के नाम लिखते हैं। हमें कुछ एम्प्लॉयज़ के नाम भी चाहिए होंगे, तो हम क्या करेंगे, सिंपली यहाँ पे आते हैं और लिखते हैं कि worker कर नेम, ठीक है ना। ये मैंने एक स्लाइस क्रिएट करा, इस स्लाइस को हम देते हैं स्ट्रिंग सिंपली, और इस स्ट्रिंग के अंदर लिखते हैं Om, Aman and Raj, simple, oh sorry Raj. ये तीन, तीन, आ, एम्प्लॉयज के नाम लिख दिए हम, workers के नाम हमने लिख दिए। अब क्या चाहिए हमें, अब एक फॉर लूप चाहिए, तो एक फॉर लूप बना लेते हैं हम, जैसे कि फॉर, और यहाँ पे लेते हैं हम एक की, की को हम नॉर्मल छोड़ देते हैं, तो मुझे नहीं चाहिए की, तो नेम चाहिए था, इसके लिए मैंने नेम लिखा। यहाँ पे लेता हूँ रेंज सिंपल, और चाहिए workers का नेम, सिंपल, बस that's it. ये दो चीज़ें चाहिए थी। अभी आता हूँ मैं यहाँ पर, इसमें से ये दोनों चीज़ें मैं निकाल लेता हूँ। ये दोनों चीज़ें मुझे यहाँ से निकाल के यहाँ पे चाहिए, क्योंकि ये तीनों के ऊपर मुझे काम करना है, तीन workers के ऊपर मुझे काम करना है, बनाना है लॉजिक इसके लिए। तो एक बार घूमेगा, यहाँ पे मैं भेज रहा हूँ, क्या भेज रहा हूँ, नेम। देखिए ध्यान से देखिए, मैं नेम भेज रहा हूँ यहाँ पे और भेज रहा हूँ jobs, jobs, ठीक है। jobs में क्या आएगा, इंट आएगा सिर्फ, इसके लिए मैंने jobs भेजा। और, और एक चीज़ भेजता हूँ रिजल्ट्स, कॉमा एंड रिजल्ट्स, ठीक है। अब इस jobs के अंदर मुझे क्या चाहिए, सबसे सिंपल, इस jobs के अंदर मुझे चाहिए है कि Channels के कुछ वैल्यूज़। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, उसके लिए मैं यहाँ पे आता हूँ, ये जो फॉर लूप है हमारा आईडी के साथ क्रिएट किया हुआ, तो इसको JobID है, मैं नाम देता हूँ फिलहाल के लिए, तो JobID या फिर एज it is ID रख दिया तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हालांकि सिर्फ मुझे यहाँ पे एक चेंज करना है, यहाँ पे मुझे लिखना है jobs and simply ID, बस that's all, इतना ही लिखना था। तो ये लिखने से हमारा काम हो जाएगा। तो हालांकि मैंने आपको समझाया था कि अगर go नहीं लिखेंगे तो ये सीक्वेंस वाइज ही इसमें ऐड होगा, लाइक 1 2 3 4 5 6 इतना ही। अदरवाइज अगर मैं go लिख रहा हूँ तो ये रैंडमली इसमें ऐड होगा, जैसे कि 2 5 4 3 1 ऐसा कुछ भी चला जा सकता है। ये तो मैंने आपको समझाया था। तो अब आता हूँ मैं नेक्स्ट, और यहाँ पे सिंपली मैं लिखता हूँ क्लोज करना है हमें, ये चैनल को वैल्यूज़ पास करने के तरीका है, ठीक है। चैनल में चैनल को मैंने वैल्यूज़ मेंशन की है, तो ये इस Goroutine में चली जा रही है, ठीक है। अब आता हूँ मैं यहाँ पे और यहाँ पे सिंपली लिखता हूँ क्लोज, हम मुझे अभी क्लोज भी करना होगा ना उसको, तो jobs सिंपल इस चैनल की वैल्यूज़ को मैंने क्लोज कर दिया। और यहाँ पे लिखता हूँ WaitGroup, वेट ऑलरेडी लिखा है मैंने, और सिंपली नीचे आके मैं लिखता हूँ क्लोज, अगेन रिजल्ट को भी क्लोज करना है मुझे, तो यहाँ पे लिखता हूँ रिजल्ट, ये भी क्लोज हो गया। अब आते हैं कि हमें रिजल्ट में आ, यहाँ पे जो भी कुछ मिलेगा सारा का सारा चीज़ वो मुझे रिजल्ट में चाहिए होगा। तो जैसे कि कुछ फॉर लूप मैंने लगाया, एक फॉर लूप लगाता हूँ, मुझे रिजल्ट लिख दिया और इस रिजल्ट के अंदर रेंज लेके रिजल्ट्स को लिख देते हैं, रिजल्ट, रिजल्ट एंड सिंपली ए यहाँ पे सॉरी, ऊपर मुझे रिजल्ट्स लिखना था तो मैंने सिर्फ रिजल्ट ही लिखा है इसके लिए। ये रिजल्ट्स यहाँ पे लिखा मैंने, सिंपल, ये भी यहाँ पे रिजल्ट्स ही आएगा और यहाँ पर भी रिजल्ट्स आएगा। ओके, दैट्स ऑल, सिंपल। और ये रिजल्ट है। अब मैं आता हूँ नीचे और यहाँ पे हम एक काम करते हैं, एफ एम टी प्रिंट करवा देते हैं सारे का सारा चीज़, प्रिंट एफ सिंपल, और इसके अंदर हमें प्रिंट करना है जॉब। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ परसेंटेज एस और jobs, ठीक है, जॉब लिखता हूँ, जॉब कितना जॉब, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ simply percentage D results, result, ठीक है, और यहाँ पे लिखता हूँ again D percentage D, and यहाँ पे लेते हैं हम कि result name, ID and result, ये तीन चीज़ें चाहिए इसके लिए। तो सिंपल आता हूँ यहाँ पे एन लिखता हूँ क्योंकि ये नेक्स्ट लाइन में चला जाएगा। देखिए सबसे पहले यहाँ पे अगर मैंने मान लो ओम jobs, कितने jobs है उसके पास दो, तो रिजल्ट्स कितना आया उसका चार। इस तरीके से मैंने यहाँ पे लिख दिया हुआ है। तो यहाँ पे अगर मुझे प्रिंट करना है तो मुझे क्या लिखना होगा, रिजल्ट डॉट नेम। देखिए ये नेम कहाँ से आया, सिंपली इस रिजल्ट्स में मैंने जॉब रिजल्ट्स डाला हुआ है और इस जॉब रिजल्ट्स में नेम, आईडी एंड रिजल्ट है, इसके लिए वो आ रहा है। सिंपल सी बात है, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैंने नेम लिया और यहाँ पे मैं लेता हूँ रिजल्ट डॉट जॉब आईडी को और कॉमा देके रिजल्ट डॉट क्या था, रिजल्ट, अरे कभी तो बताया करो, रिजल्ट, ठीक है। तो ये था, तो ये होगा हमारा Main Function. अभी Main Function का काम कंप्लीट हो गया। अब मैं आता हूँ workers के पास। तो worker में आने के बाद हमें क्या-क्या चाहिए रहेगा। देखिए हमने कौन सी कौन सी चीज़ें पास करी है, नेम करा है, jobs करा है और रिजल्ट्स करा है, ये तीन चीज़ें हमने पास करी है। तो यहाँ पे मुझे वो तीनों चीज़ें चाहिए। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लेता हूँ नेम, और नेम क्या है, स्ट्रिंग है हमारा। तो यहाँ पे लेता हूँ मैं स्ट्रिंग सिंपल, और ये क्या भेजा है मेरे सेकंड वाला, jobs. तो यहाँ पे लेता हूँ jobs, और सिंपल jobs क्या है मेरा, इंट है, तो चैनल के साथ वैल्यूज़ है ना। एक्चुअली jobs मेरा क्या है, Channels है, लेकिन इंट है लेकिन चैनल है। तो चैनल को मैंने वैल्यू भेजी है यहाँ से, देखिए यहाँ से मैंने Channels में वैल्यू डाली है, तो यहाँ पे मुझे रिट्रीव करनी है। तो रिट्रीव करने का तरीका ये है, यहाँ पे आता हूँ मैं लेता हूँ चैन सिंपल सा, और मुझे लिखना है इंट, इंट क्योंकि वो इंटीजर था। अब कॉमा देके मुझे वो वैल्यूज रिजल्ट में भेजनी है वापस, तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं रिजल्ट, ठीक है, results chan and int, simple. देखिए ये है वैल्यूज कलेक्ट करने के लिए और ये है वैल्यूज चैनल के साथ रिटर्न भेजने के लिए। तो ये तरीका है लिखने का, इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखना। इस चीज़ को हम रिसीव करते हैं और इस चीज़ से हम रिटर्न करते हैं, तो प्लीज़ इसका ज़रूर ध्यान रखिए, ठीक है। अब आते हैं हम यहाँ पे नीचे और सिंपल सी बात है कि यहाँ पे हम लिखेंगे कि रिजल्ट्स, we रिजल्ट्स और इस रिजल्ट्स के अंदर चैन को मेंशन करता हूँ मैं, ठीक है। और क्या क्या चाहिए मुझे, जॉब रिजल्ट्स चाहिए और डब्ल्यू जी, सॉरी ये, ये नहीं चाहिए मुझे, ये ऑलरेडी मैंने लिखा था। तो मुझे क्या करना है, यहाँ पे एक फॉर लूप लगाना है। फॉर लूप लगाया मैंने और सिंपल सी बात है, इस फॉर लूप में मैं JobID लेता हूँ, JobID, और इसका रेंज बनाते हैं हम। रेंज कितना होना चाहिए jobs के हिसाब से, jobs जो भी आएगा, जैसे कि मान लो इसमें अभी वन गया, ठीक है, तो ये एक ही बार फॉर लूप घूमेगा। अगर मान लो इसमें टू गया तो यहाँ पे दो बार फॉर लूप घूमेगा, और थ्री गया तो तीन बार, ऐसा पांच बार ये फॉर लूप घूमने वाला है, क्योंकि यहाँ पे हमने जॉब नम्स फाइव दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे हमने जॉब नम्स फाइव दिया है, इसके लिए पांच बार ये फॉर लूप घूमने वाला है ये भी, लेकिन ये रैंडम आने वाला है, सीक्वेंस वाइज नहीं आएगा वन टू थ्री के हिसाब से, ये कैसे भी आ सकता है क्योंकि हम Go रूटीन यूज कर रहे हैं इसके लिए, ठीक है। अब सिंपल सी बात है, फॉर लूप के अंदर मुझे क्या क्या चाहिए। देखिए फॉर लूप के अंदर मैं करता हूँ एफ एम टी प्रिंट सबसे पहले और लिखता हूँ कि स्टार्टेड जॉब, ठीक है, F M T dot print F लिखा हमने, और सबसे पहले परसेंट एस देता हूँ, एस माने की स्ट्रिंग, तो ये नाम हो गया उस बंदे का, यहाँ पे नाम के लिए मैंने एस लिखा है, नेम देना है इसके लिए, तो और स्टार्टेड लिखता हूँ मैं यहाँ पे, started job, Ram started job या ओम स्टार्टेड जॉब, कितना परसेंटेज डी देते हैं हम, पाँच या दो स्टार्ट किया है उन्होंने, ठीक है, तो दो लिख दिया मैंने। और यहाँ पे सिंपली मैं काम करता हूँ कि नेक्स्ट लाइन के लिए एन ले लो, ठीक है। अब मुझे क्या चाहिए, अब मुझे चाहिए होगा नेम एंड JobID. तो सिंपल नेम में भेज रहा हूँ क्या, हाँ नेम भेज रहा हूँ, तो नेम लिखता हूँ यहाँ पे। दूसरी चीज़ मैं क्या भेज रहा हूँ, आईडी चाहिए मुझे, तो आईडी के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे JobID है मेरे पास, ये देखिए ये मेरे पास JobID है, तो मैं यहाँ पे लेता हूँ JobID, सिंपल सी बात, ये हो गया मेरा काम। अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं इंटर करके यहाँ पे टाइम स्लिप दे देता है, थोड़ा सा वक्त देते थे, उसके बाद उसको बोलते हैं रन हो जा। तो यहाँ पे time sleep, sleep sorry spelling गलत हो रही है मेरी, स्लीप, हाँ इसके अंदर दे देते हैं हम टाइम डॉट सेकंड, सिंपल सी बात, सेकंड। अब मैं यहाँ पे आता हूँ और लिखता हूँ रिजल्ट, रिजल्ट, ठीक है, और इस वेरिएबल के अंदर लेते हैं हम JobID इंटू टू, क्योंकि हमें रिजल्ट भी दिखाना है ना इसके लिए। तो JobID कितना है अपना, अगर मान के चले JobID वन है तो उसका रिजल्ट होना चाहिए दो, तो इसके लिए मैंने इंटू टू किया कि दो उसका आउटपुट आया है, अच्छा रिजल्ट मिला है, उसने अच्छा काम करा है, ना कि बुरा काम करा है, इसके लिए मैं उसको टू दे रहा हूँ। तो फाइव रहेगा तो टेन टाइम होगा, मतलब टेन होगा उसका, फाइव इंटू टू टेन, इसके लिए। अब हम यहाँ पे फिनिश का भी लिख देते हैं, जैसे कि एफ एम टी ये स्टार्ट हो गया ना, यहाँ पे स्टार्टेड हो गया था जॉब उसका, तो यहाँ पे फिनिश भी हो जाएगा ना उसका जॉब, या फिर थोड़ी ना स्टार्ट रहेगा, तो फिनिश दे देते हैं यहाँ पे। फिनिश के लिए भी सेम प्रोसेस कर देंगे, एस एस माने कि नेम उसका, और यहाँ पे लिखते हैं फिनिश, सिंपल फिनिश, ठीक है ना, फिनिश लिख रहा और यहाँ पे लिखता हूँ जॉब, तो परसेंटेज डी कितना, वो रिजल्ट में जो लिखा है वो प्रिंट करवा देंगे हम, और यहाँ पे लिखते हैं न्यू लाइन, नया लाइन। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे लेंगे नेम और रिजल्ट, बस इतना ही, इतना लिखने से अपना काम हो गया। अब हम क्या चाहते हैं, देखिए फिनिश जॉब हो गया विथ रिजल्ट डी, अच्छा अच्छा अच्छा, तो विथ रिजल्ट भी हमें दिखाना है, तो यहाँ पे काम करते हैं विथ रिजल्ट दे देते हैं और इसको भी देते हैं डी। तो यहाँ पे थोड़ा सा चेंज करना होगा, सबसे पहले तो यहाँ पे आएगा JOB ID, क्योंकि कितना था उसके पास, देखिए ओम फिनिश्ड जॉब कितना 1 विथ रिजल्ट 2, क्योंकि ये 2 के साथ मेंशन किया है इसके लिए, तो ये हमने लिख दिया है यहाँ पे। अब आते हैं नेक्स्ट लाइन पे और यहाँ पे सिंपली हम लिखेंगे रिजल्ट एंड JOBID और उसके अंदर हम कुछ, अ, ये मेंशन करेंगे, क्या बोलते हैं उसे, अ, name, JOBID and result. क्यों? क्योंकि हमें इस वाले रिजल्ट में कुछ भेजना है इसके लिए, तो ही जाके यहाँ पे प्रिंट होगा इस, इस वजह के लिए, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम लिखता हूँ मैं यहाँ पे रिजल्ट, रिजल्ट्स, और ये रिजल्ट्स लिखा है मैंने क्योंकि चैनल के अंदर मैं यहाँ से वैल्यूज़ भेज सकता हूँ इसके लिए, तो रिजल्ट्स लिखा है मैंने। और वैल्यूज़ भेजने के लिए यहाँ पे लिखते हैं हम इस तरीके से, और JobResult, JobResult लिख दिया मैंने। ये था हमारा, क्या था ये JobResult, सोचो ज़रा, ये हमारा है टाइप और ये स्ट्रक्ट है, सॉरी यहाँ पे मैंने स्ट्रक्ट लिखना भूल गया था, स्ट्रक्ट, ये हमारा स्ट्रक्ट है, ठीक है ना। तो ये हमने यहाँ पे लिया स्ट्रक्ट। अब स्ट्रक्ट के अंदर क्या क्या आता है ये आपको तो पता ही है। यहाँ पे लेता हूँ मैं नेम, और इस नेम के अंदर, चलो इस तरीके से लिखने से अच्छा इंटर मार के अच्छे से लिखते हैं नेम, और नेम क्या है हमारा, नेम है, सिंपल सी बात। दूसरा चीज़ क्या है अपने पास, हमारे पास है JOBID, तो JOBID लेता हूँ मैं, और यहाँ पे देखिए JOBID के लिए भी मेरे पास ऑप्शन है JOBID, सिंपल। तो तीसरी चीज़ क्या है मेरे पास, रिजल्ट्स, तो यहाँ पे मैंने लेता हूँ रिजल्ट, ठीक है, और इसके लिए भी मेरे पास है स्मॉल में रिजल्ट, सिंपल। बस इतना करने से हमारा काम हो गया। तो ये चला जाएगा यहाँ पे और यहाँ से यहाँ पे, सिंपल। तो कोड रन करके देखते हैं। तो इसको मैं रिमूव कर रहा हूँ फिलहाल के लिए, ये हमें नहीं चाहिए अभी, इसका काम हो चुका था। यहाँ पे आता हूँ और लिखता हूँ simply go run main dot go और enter. Oh, can not you results variable for job types results and integer argument worked, line number 27, line number 27, sorry 25, 25 में ये बोल रहा है हमें रिजल्ट्स नहीं लिख सकते, क्यों?
एक्चुअली एक गलती हुई है मेरे से, यहाँ पे मुझे चाहिए जॉब रिजल्ट्स, इसके वजह से ये सही चलेगा अभी, ठीक है। और कुछ एरर है क्या हमारे पास? हाँ, undefined results line number 35, तो ये यहाँ पे है, तो ये इसको मैं उठाता हूँ यहाँ से, मान लेते हैं। एक्चुअली ये यहाँ पर रिजल्ट नहीं रिजल्ट्स था, ठीक है, सॉरी ये मेरी गलती है। तो यहाँ पे देखते हैं इंटर, और ये देखिए वर्क करना, हमें रिजल्ट जो मिला है वो इस तरीके से है, जैसे कि Raj started job 1, Om started job 2, Aman started job 3, Aman finished job 3 with 6 results, Raj finished job 1 with 2 results. 2 क्यों आ रहा है 1 के बदले? क्योंकि हमने यहाँ पे सिंपली लिखा था इंटू 2, इसके वजह से ये 2 और 6, 3 के बदले 6 आ रहा है इस तरीके से, और 5 के बदले यहाँ पे देखिए 10 आ रहा है। और आखिर में यहाँ पे हमने दिया है अमन जॉब 3 रिजल्ट 6। ये हम क्यों आ रहा है? क्योंकि सिंपली Main Function में हमने यहाँ पे लिखा हुआ है कि अमन जॉब 3 रिजल्ट्स कितना है यहाँ पे 6, तो 6 आया। देखिए तो यस और डी, डी क्यों लिखते हैं? एस लिखते हैं स्ट्रिंग के लिए, डी लिखते हैं इंटीजर के लिए, तो सिंपल सी बात है, ठीक है। तो ये सारा रिजल्ट्स हमें इस तरीके से दिखता है, और ये लाइव मतलब एग्जाम्पल है कि इसे worker के साथ हम कैसे कर सकते हैं कॉम्बिनेशंस में। तो यहाँ पे हमने क्या क्या यूज़ करा है, देखिए WaitGroups यूज़ करा है, टाइम स्लीप यूज़ करा है, और concurrency and go, concurrency and channels, ये चार चीज़ें हमने यहाँ पे यूज़ करी है। अगर आपको कुछ डाउट है या कुछ क्वेरी है तो कमेंट में आप ज़रूर लिखें, और वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद। Thank you so much.